Hello friends, welcome to story by Rakesh. इस वीडियो में हम बात करेंगे H T M L S V G graphics के बारे में। देखिए, SVG का फुल फॉर्म होता है स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स और ये एक XML based graphics system होता है। इसमें फ़ायदा क्या होता है कि S P, S V G के थ्रू जो आप इमेजेस वगैरह ग्राफिक्स वगैरह बनाओगे वो स्केलेबल होते हैं, मतलब उसको बड़ा करो छोटा करो उसकी जो क्वालिटी है वो लूज नहीं होती, कितना भी जूम करो और रिसाइज करो। तो चलिए, फुल फॉर्म इसका है स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक और इसको डिफाइन, इसको it is use to define vector based graphics. तो अगर आपको वेक्टर बेस्ड ग्राफिक्स चाहिए अपनी वेबसाइट के लिए तो आप यूज करोगे S V G. Vector based basically X M L format पे बेस्ड होता है। मैं आपको आने अभी जस्ट बताऊंगा कि XML पे कैसे होता है। और जितने भी एलिमेंट और एट्रीब्यूट होते हैं SVG के अंदर, उन सभी को एनिमेट किया जा सकता है, आप एनिमेशन कर सकते हो। सबसे अच्छी चीज़ क्या है, SVG को W3C ने रिकमेंड किया है और ये बाकी भी, बाकी के जो टेक्नोलॉजीज है, स्टैंडर्ड्स है, जैसे C S S, DOM, XML style set language और जावास्क्रिप्ट, इन सभी के साथ इंटीग्रेट किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम अब बात करेंगे SVG element के बारे में। देखिए, कभी भी SVG use करना है तो आपने SVG यहाँ से से स्टार्ट करना है और इसकी आप विड्थ और हाइट दे सकते हो। उसके बाद SVG के थ्रू अगर आपको सर्कल बनाना है तो आप एक सर्कल एलिमेंट लोगे और इसके अंदर आप एक्स और वाई की पोजीशन दोगे, रेडियस दोगे। स्ट्रोक है ग्रीन, तो ये जो आपको बॉर्डर जो दिख रहा है, ये, ये स्ट्रोक जो बॉर्डर है वो हम स्ट्रोक में देते हैं, ग्रीन कलर का चाहिए। और स्ट्रोक की विड्थ है 4 और ये अंदर में फिल किस कलर से होगा, येलो। तो अगर आप ये कोड लिखोगे तो ये आपका सर्कल बना देगा SVG के अंदर। और ये बेसिकली देखो आप XML based है, ठीक है। यहाँ पे आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हो XML style में। नेक्स्ट हमारा है रेक्टेंगल। तो SVG के थ्रू रेक्टेंगल बनाना आसान है। यहाँ पर हम रेक्ट यूज करेंगे, एक्स और वाई पोजीशन देंगे, विड्थ और हाइट देंगे, स्ट्रोक का कलर देंगे रेड। ये देखिए स्ट्रोक का कलर रेड हो गया और स्ट्रोक की विड्थ है 6 और फिल है, अंदर फिल क्या होगा, ब्लू कलर। अगर आप ओपेसिटी यूज करना चाहते हैं और राउंडेड कॉर्नर्स बनाना चाहते हैं रेक्टेंगल में, तो इसके लिए हम यूज करेंगे ओपेसिटी स्टाइल और इसमें आप स्ट्रोक की विड्थ दे दो, दे दोगे 5। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टाइल के थ्रू हमने कंप्लीटली इस, इस पूरे रेक्टेंगल को, देखिए फिल है रेड कलर, लेकिन आपको रेड नहीं दिख रहा है क्योंकि हमने इसमें ओपेसिटी यूज कर ली है 0.5, ठीक है। और इसका स्ट्रोक का कलर भी क्या है, ब्लैक, ब्लैक की भी ओपेसिटी है 0.5। तो इस कारण से कुछ इस तरीके का आपको ये डिस्प्ले हो जाएगा।
नेक्स्ट है हमारा, अगर हम स्टार डिफाइन करना चाहते हैं SVG के थ्रू तो हम इसमें यूज करेंगे पॉलीगन, और पॉलीगन के अंदर स्टाइल हम यूज कर रहे हैं फिल रूल इवन ऑड। जो रूल हमने यहाँ बनाया है ये स्ट्रोक का कलर पर्पल है, स्ट्रोक की विड्थ 5 है और फिल जो है वो आपका लाइम कलर से किया गया है। ठीक है, तो ये सारे आपके कोऑर्डिनेट्स हैं। तो इस तरीके से आप स्टार बना सकते हो SVG के थ्रू। नेक्स्ट हमारा है SVG के थ्रू हम एलिप्स और टेक्स्ट कैसे लिख सकते हैं। तो देखिए पहले टेक्स्ट के लिए क्या करना है, सबसे पहले तो SVG हम लिखेंगे, है ना, SVG height width दे दिया। इसके बाद मैं पहले आपको एग्जांपल बताता हूँ टेक्स्ट का। टेक्स्ट के अंदर हम लेंगे फिल, फिल कलर क्या है, देखो इसका कलर वाइट है टेक्स्ट का, यहाँ हमने दे दिया वाइट कलर। फॉन्ट साइज हमने 45 दे दिया है। फॉन्ट फैमिली वरदाना और एक्स और वाई एक्सिस हमने बता दिया। इसके बाद एलिप्स हम बनाएंगे। ये जो बेसिकली सर्कल है आपको दिख रहा है ऐसा, ये एलिप्स है। इसमें हमने सी एक्स, एक्स और वाई की पोजीशन बता दी, रेडियस बता दिया, एक्स एक्सिस का रेडियस और वाई एक्सिस का रेडियस। और फिल जो हम कर रहे हैं इसके अंदर ये देखो एक क्या है, ग्रेडियंट है। इस ग्रेडियंट को जो हम फिल कर रहे हैं उसका यूआरएल है ग्रेड वन। अब ये ग्रेड वन आईडी कहाँ पर है, ये हम यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं, ये देखिए। तो डिफाइन करने के लिए हम लिखेंगे डेप्स, और इसके अंदर हमने डिफाइन किया है लीनियर ग्रेडियंट। ओके, तो लीनियर ग्रेडियंट के अंदर हमने क्या दिया है, दो कलर्स दे दिए हैं, स्टॉप कलर येलो और स्टॉप कलर रेड। तो यहाँ आपका येलो से स्टार्ट होगा जीरो पोजीशन से और लास्ट में रेड तक जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपका एक एलिप्स, ग्रेडियंट एलिप्स और टेक्स्ट बन सकता है SVG के थ्रू। अब देखिए डिफरेंस क्या है SVG और कैनवास में। कैनवास मैंने लास्ट आपको लेक्चर में बताया था। देखिए SVG जो है एक लैंग्वेज है जो टू डी ग्राफिक्स को XML के थ्रू डिस्क्राइब करता है। ठीक है, यहाँ, यहाँ पे क्या है, XML use होता है। लेकिन कैनवास में जैसा मैंने आपको बताया था, डायरेक्टली हम जावास्क्रिप्ट यूज करके ऑन the fly graphics को बनाते हैं। यहाँ पर XML use होता है। ठीक है, और XML क्योंकि ये XML based है SVG, जितने भी एलिमेंट्स है वो सारे अवेलेबल होते हैं SVG डॉम के अंदर। डॉम का मतलब होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। और जो JavaScript, you can also attach JavaScript event handler to the SVG। तो SVG graphics के साथ हम जावास्क्रिप्ट इवेंट को, हैंडलर्स को भी अटैच कर सकते हैं। SVG में जितने भी जो शेप हम बनाते हैं आ, उनको एक ऑब्जेक्ट की तरह रिमेंबर किया जाता है, जितने भी हम शेप बनाते हैं। अगर if attributes of SVG object are changed, the browser can automatically re-render the shape. तो जो आपने SVG बनाया है उसके एट्रीब्यूट में कोई वैल्यू मान लो आप चेंज कर देते हो, सेव कर देते हो, तो ऑटोमेटिकली ब्राउजर उस इमेज को या जो भी आपने बनाया है SVG के थ्रू उसको री रेंडर कर देता है उस शेप को। अब हम बात करते हैं कैनवास की। तो कैनवास को जो रेंडरिंग होती है वो पिक्सल बाय पिक्सल होती है।
यहाँ पर एक बार जब ग्राफिक्स जनरेट हो जाता है उसके बाद ब्राउजर उसको फॉरगेट कर देता है, भूल जाता है, ठीक है। If its position should be changed the entire scene needs to be redrawn. अगर इसकी जो पोजीशन चेंज कर हो जाती है, मान लो आप कोड में चेंज कर देते हो, तो पूरा का पूरा जो है एंटायर सीन आपका रीड्रॉ किया जाता है, including any object that might have been covered by the graphics, ठीक है। तो ये था डिफरेंस बिटवीन SVG और कैनवास। मोस्टली देखो लोगो वगैरह के लिए यूज होता है, अ, SVG, और कैनवास को हम बेसिकली यूज करते हैं ग्राफिक इंटेंसिव गेम्स के लिए, ठीक है। और ये वेबसाइट्स वगैरह में हम SVG यूज करते हैं। और भी कुछ डिफरेंसेस है, ये रेजोल्यूशन इंडिपेंडेंट होता है, कैनवास रेजोल्यूशन डिपेंडेंट होता है, ठीक है। और, अ, इसमें बेसिकली समझ लो आप जब इमेजेस और ये सब वेबसाइट में यूज करोगे SVG यूज करना, और कैनवास मोस्टली आप गेमिंग्स वगैरह के लिए यूज होता है। तो दोस्तों ये था SVG का बेसिक कंप्लीट ट्यूटोरियल भी इनका w3schools पे है, अगर आप चाहते हो तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी बेसिक्स मैंने आपको कंप्लीटली बताया है कि कैसे SVG को HTML के अंदर यूज कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.